रादे रादे फ्रेंस आज हम बनाएंगे भिंडी की सबजी भिंडी की सबजी बनाने के लिए हमने यहां आदा किलो भिंडी लिया है और भिंडी को धुल लिया है वीडियो को देखने से पहले वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और सस्क्राइब करिए अब हम भिंडी को काट लेते हैं भिंडी को ना ज्यादा मोटा काटना है ना ज्यादा पतला एक इंच के सेफ में भिंडी को काट लेना है तो आप देख सकते हैं कि हमने भिंडी को एक इंच के सेफ में काट लिया है इसी तरह से सभी भिंडी को काटना है भिंडी को हमने काट लिया है एक इंच के सेप में खड़ाई में हमने दो चम्मच छसो का तेल डाला है तेल गरम हो गया है अब हम इसमें कटा हुआ नेसु डाल देंगे और हम इसमें कटा हुआ हरामिस डाल देंगे और एक चम्मच जीरा डाल देंगे अब हम इसे लाल होने देते हैं तो लाल हो गए हैं अब हम इसमें कटी हुई भिंडी डाल देंगे भिंडी को हमने डाल दिया है अब हम इसे मिला लेते हैं अब हम इसमें एक चम्मच हल्दी डाल देंगे हल्दी डालने से कलर बहुत अच्छा आता है अब चार से पास मिनट के लिए धक देंगे तो हम एक बार देख लेते हैं कि भिंडी में हमने एक कटा हुआ प्याल डाला था और स्वादा नुसार नमक अब हम इसे एक बार और ढख देते हैं एक बार हम चेक कर लेते हैं भिंडी बहुत अच्छी बनी है खिली खिली अब हम इसे ढख कर नहीं पकाएंगे खुआ तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि भिंडी की सब्जी हमारी बन के तयार है आप इस सब्जी को डाल चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे पूरी के साथ खा सकते हैं बहुत अच्छी लगती है आप इस तरह बिंडी की सबजी बना कर खाएंगे तो आपको बहुत अच्छी लगेगी कमेंट में जरूर बताईएगा